अस्सलामुअलैकुम, welcome to my channel Bemisal Zaika. चलिए आज बनाते हैं देगी स्टाइल UP का naan gosht. तो देखकर ही मुंह में पानी आ गया होगा आप लोगों को कि ये इतनी टेस्टी recipe बनकर तैयार होती है। जब आप इसे मेरे बताए हुए तरीके से बनाएंगे तो यकीन जानिए आप हमेशा naan gosht ही बनाकर तैयार करेंगे। तो बकरीद भी आने वाली है और ये स्पेशल recipe आप जब अपने मेहमानों को बनाकर खिलाएंगी तो वो खुश हो जाएंगे और हमेशा आपको भी यही recipe अच्छी लगेगी कि चलिए naan gosht बनाते हैं। तो recipe को पूरा फुल वॉच करें। मेरे channel में अगर आप नए हैं तो channel को subscribe कर दें, video अच्छी लगे तो लाइक शेयर ज़रूर करें। तो naan gosht बनाने के लिए सबसे पहले हम एक बर्तन लेंगे और उसमें डालेंगे डेढ़ सौ ग्राम ये मस्टर्ड ऑयल। आप mutton जब भी बनाएं तो मस्टर्ड ऑयल से बनाएं, उसका जायका कुछ अलग ही आएगा। अब जब तक हमारा तेल गर्म हो रहा है, यहाँ पर हमने कुछ खड़े मसाले लिए हैं। मसालों में हमने एक बड़ी इलायची, जावित्री, जीरा और ये स्याह ज़ीरा है थोड़े से, एक दालचीनी का टुकड़ा, दो लौंग और छः से सात काली मिर्च है। तेल हमारा गर्म हो गया है। अब इसमें हम ऐड कर देंगे ये खड़े मसाले। तो हमने ज़ीरा हाफ टी स्पून लिया है और उससे कम हमने स्याह ज़ीरा लिया है। एक किलो mutton के हिसाब से ये मसाले हम इसमें ऐड करेंगे। हमने दो तेज़ पत्ते ऐड कर दिए हैं तेल में। अब इन्हें थोड़ा सा हम गरम कर लेंगे। अच्छी सी खुशबू जब गरम मसाले की आने लगे तो हम इसमें चार मीडियम साइज़ की प्याज है ये, जिसे हमने रफली चॉप किया है, वो ऐड कर देंगे। और प्याज को हम एक से दो मिनट तक नरम कर लेंगे तेल में। मीडियम फ्लेम में ही हमें प्याज को पकाना है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। एक से दो मिनट ही हम इस प्याज को पकाएंगे, सिर्फ हमको प्याज को नरम कर लेना है। तो यहाँ पर हमारे एक से दो मिनट हो गए हैं और प्याज हमारी अच्छे से नरम हो चुकी है। अब इसमें हम धोकर mutton ऐड कर देंगे और इसे जब तक हम पकाएंगे प्याज के साथ, जब तक हमारा mutton का कलर चेंज ना हो जाए। तो हमें फ्लेम को हाई कर देनी है अब, और हाई फ्लेम में इस mutton को हम दो से तीन मिनट खूब अच्छे से प्याज के साथ भून लेंगे ताकि हमारे mutton की स्मेल ख़त्म हो जाए और इसका कलर भी चेंज हो जाए। तो हमने हाई फ्लेम में अपने mutton को दो से तीन मिनट खूब अच्छे से फ्राई किया है, ये देखिए। तो mutton ने अपना कलर भी चेंज कर दिया है और इसकी स्मेल भी ख़त्म हो गई है। अब इसमें हम ऐड करेंगे कुछ ड्राई मसाले।
तो ड्राई मसालों में हमने लिया है यहाँ पर हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर और दो टीस्पून ये लाल मिर्च पाउडर है, वन टीस्पून नमक है और ये दो टीस्पून धनिया पाउडर है। तो नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें और मिर्च भी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालें। इन सारे मसालों को हम एक साथ इसमें ऐड कर देंगे और मसालों के साथ हम मटन को एक से दो मिनट खूब अच्छे से भून लेंगे हाई फ्लेम में। तो लगातार चम्मच को चलाते हुए हम खूब अच्छे से इसे भूनेंगे और फ्लेम को हमने हाई ही रखा है। हाई फ्लेम में ही हम इसे खूब अच्छे से भूनेंगे ताकि हमारे मसाले का कच्चापन भी ख़त्म हो जाए और हमारे मटन की भी स्मेल ख़त्म हो जाए। तो हमने इसे एक से दो मिनट खूब अच्छे से भून लिया है और अब इसमें हम ऐड कर देंगे पानी। तो एक से डेढ़ गिलास इसमें हम पानी ऐड करेंगे ताकि हमारा मटन अच्छे से गल जाए। और अगर आप कुकर में बना रही हो तो आप इसमें पानी बिल्कुल भी ना डालें, ये अपने ही पानी में पक जाएगा। सिर्फ आपको इस बात का ध्यान रखना है कि फ्लेम को ज़्यादा हाई ना रखें। इसे हम 20 मिनट तक इसे ही कवर करके पकाएंगे मीडियम आंच में। जब तक हमारा मटन पक रहा है, चलिए इसके भुनाई करने वाला मसाला तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने एक मुट्ठी लहसुन के जवे लिए हैं, उसे मिक्सर के जार में ऐड कर देंगे और ये दो इंच का अदरक का टुकड़ा है, इसे भी ऐड कर देंगे। और कुछ खड़े मसाले लेंगे। तो मसालों में हमने एक जायफल का टुकड़ा लिया है और पाँच, ये देखिए इतना छोटा हमें लेना है, और पाँच हरी इलायची, बीस से पच्चीस काली मिर्च, तीन लौंग, एक बड़ी इलायची। बस इतने ही मसाले इसमें ऐड करने हैं। और इसे अब हम ढक्कन लगाकर इसका फाइन पेस्ट बना लेंगे। पानी थोड़ा ही डालें, ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं डालेंगे। तो ये देखिए हमारा पेस्ट बनकर तैयार हो गया है। इसे अभी हम ऐड नहीं करेंगे जब तक हमारा मटन खूब अच्छे से गल जाएगा। उसके बाद ही इसको हम जब भूनेंगे मटन तभी ऐड करेंगे। तो बीच-बीच में अपने मटन को हम चलाते रहेंगे और चेक भी करते रहें कि मटन जब हमारा गल जाएगा तभी हमें इसे भूनना है। तो अच्छे से हम इसे पहले चला लेंगे। अभी हमारे मटन में थोड़ी कसर बाकी है, इसे हम कवर करके अभी और दस मिनट पकाएंगे। मटन खूब अच्छे से पहले गल जाने दें, उसके बाद ही हम इसे भूनेंगे। तो वो मटन के ऊपर है, कोई मटन जल्दी गल जाता है और कोई मटन को टाइम लगता है। इसको तकरीबन 25 मिनट लगे होंगे गलने में और मटन हमारा बिल्कुल अच्छे से गल चुका है। अब इसको हम अच्छे से भून लेंगे, इसका जो भी एक्स्ट्रा पानी है वो खुश्क कर लेंगे। तो हमने अच्छे से अपने मटन को भून लिया है। अब इसमें हम ऐड कर देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट और जो गरम मसाला हमने पीस कर रखा था।
और पेस्ट डालकर इसे एक से दो मिनट खूब अच्छे से भून लेंगे। बहुत ही आसान recipe है ये naan gosht की, आप ज़रूर इस recipe को बनाएं। तो हमने इसमें सारा पेस्ट ऐड कर दिया है। अब इसको लगातार चम्मच चलाते हुए खूब अच्छे से भूनेंगे एक से दो मिनट हाई फ्लेम में, ताकि मटन का जो भी स्मेल हो वो ख़त्म हो जाए और अदरक लहसुन का कच्चापन भी ख़त्म हो जाए। तो यहाँ पर हमने एक से दो मिनट को मटन को अच्छे से भून लिया था। अब इसमें हम ऐड कर देंगे पानी, क्योंकि हमने इसे नान के साथ खाना है। तो एक से दो मिनट खूब अच्छे से हमने इसे भून लिया है। अब इसमें हम पानी ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर हमने गर्म पानी का इस्तेमाल किया है। तो यहाँ पर डेढ़ गिलास हमने इसमें पानी ऐड किया है। आप अपने हिसाब से इसमें पानी डालें, जितना आपको ग्रेवी पतली चाहिए, गाढ़ी चाहिए, उसी हिसाब से आप डालें। अब पानी डालने के बाद इसे हम एक से दो मिनट खूब अच्छे से पका लेंगे। यहाँ पर हमने पानी डालकर इसे एक दो मिनट खूब अच्छे से पका लिया है। अब इसमें डाल देंगे एक मुट्ठी मखाना और एक मुट्ठी हरा धनिया। इन दोनों चीज़ों को डालकर एक मिनट हम और इसे पकाएंगे और हमारा बेहतरीन सा ये naan gosht बनकर तैयार हो गया है। तो आपको ये हमारे naan gosht की recipe कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो अब ये naan gosht हमारा बनकर तैयार हो गया है। बस इसे इतना ही पकाएंगे और चलिए अब इसे हम सर्व करते हैं। तो नान के साथ इसे सर्व करें, बहुत ही टेस्टी लगेगा ये सालन। तो आपको हमारे naan gosht की सालन की recipe कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और मेरे channel में नए हैं तो channel को subscribe कर दें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर ज़रूर करें। इसी तरह की नई नई वीडियो लेकर आते रहेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching.